और नौ साल की उम्र की थी तब पहला गाना गाया फिल्म अंदाज में है ना बोलो बोलो बहुत खुशनसीब हुम है कि शंकर जैकिशन जी, हसरत जैपूरी जी ने गाना लिखा था रफी साब सुमन कल्यानपुर जी उनके साथ ऐसे दिगजों के साथ पहला ही गाना पहला ही काम मिला मुझे 1969 में रेकॉर्ड हुआ था गाना आज ही के दिन 7 नवेंबर लेकिन उस वक्त धनते रस का दिन था दिवाली के दिन थे और रफी साब ने मुझे मेरे साथ एक और बच्ची थी प्रतिभा बोर्डे कर हम दोनों को सौ सौ रुपे दिये थे इनाम अब उस वक्त सौ रुपे बहुत माने रखते थे कि जाओ मिठाई खाओ दिवाली की मिठाई खाओ तो इतने खुश हुए थे बस पर फिल्म रिलीज हुई 1971 ये फिल्म बन रही थी अंदाज और शंकर जी को एक पहले से ही ये था न वो अलग-अलग एक्सपेरिमेंट्स करते थे अब वो ये एक्सपेरिमेंट करना चाह रहे थे कि बच्चों का जो गाना है मैं बच्चों से ही गवाऊंगा और कोई भी राजी नहीं था क्योंकि उस टाइम पे ऐसा एक सिनेरियो ही नहीं था कि बच्चे गाएं तो अब तो खेर गली कुछे हर सेकंड में एक बच्चा गायक बनता है या गाई का उस वक्त ऐसा नहीं था तो भाई ढूंडओ अपने सारे सिटिंग मेंबर से का जो भी बच्चा अच्छा गा रहा हो या तुम्हारी ध्यान में हो मुझे बताना तो चंद्रकान जी ने मेरा नाम सजेस्ट किया और ये कहा कि मैं भूला जी की बेटी हूँ अब डाड़ी की बहुत इज़त करते थे सब लोग तो वो भूले भूला जी की बेटी है तो ले आओ अच्छा ही गाती होगी जब मैं वहां पहुंची सिटिंग रूम में तो आपको सुनकर ये बहुत आश्चेरे होगा कि वो हर एक म्यूजिशन वहां मौजूद था जो ओरिजिनली गाने में बजाने वाला था य जिस पर शांकर जी बैठे थे हसरज बोले अरे क्या तू उनको चंद्रकांत तू तो डर्बी का घोड़ा उठा के लाया है इस तरह से बोले बोले इसे ले आओ मेरे माउसी को बोले माउसी और मामा जी साथ हर जगा जाते थे मतलब वहाँ पर मेजर मैं समझती हूँ रेकॉर्डिंग्स हुए है और मैंने की और सारे हिट गाने तो बोले ले आओ तो मा उसी ने कहा रिहसल बोले रहा इसको रिहसल के क्या जरूरत है रिहसल के कोई जरूरत नहीं है डारेक्टली ले आओ तो दूसरे दिन हम पहुंच गए आजी का दिन जैसे मैंने बताया 7 नवेंबर 1969 धन तेरस का दिन बस गाना रेकॉर्ड हो गया और वो गाना तो एक नैशनल आंथम बन गया था है ना बोलो बोलो पापा को ममी से प्यार है पर फिल्म रिलीज होई 1971 में